हेलो गाइज वेल्कम टो अनदर वीडियो अप स्टॉक मार्केट फिंट्स हील लिमिटेट की ओर से दिसंबर क्वाटर की फिनांसल रिजल्ट पेस हो चुका है आज के इस वीडियो में अलसिच करेंगे स्टैंडलाउन कॉंसॉलिडेटेड दो रिजल्स आउट हो चुका प् है इस बार का 794 कंड का प्लियों को पिछले क्वाटर में 728 किलोड का इंकम हैं क्वां और 영어서 यो यो अधिनीज के ए Mindy 3 में 11.21 किलोऑ तर वेर के क्वाटर में 18 क्रोड का ओप्रेटिंग पॉफीट है क्वाटर ओन क्वाटर में रिकावर है यह रॉन यह में डाउन है क्योंकि एक्स्पेंसेज बहुत ज्यादा किया गया था नेट लॉस की बात करें तो लॉस पॉफिट लॉस से 7.1 क्रोड का लॉस है पिछले क्वाटर 15. 12.7 क्रोड का लॉस है और दिसम्बर 22 क्वाटर में 12.5 क्रोड का औप्रेटिंग नेट पॉफिट है क्वाटर ओन क्वाटर में रिकवर है यहर ओन यह में डाउन दिखने को मिल रही है सेग्मेंट वाइज बात करें तो रूफियंग सॉलूशन्स बिल्डिंग सॉलिशन्स, पॉलीमर सॉलिशन्स, फ्लोरिंग सॉलिशन्स, अदर्स इन सभी को एड करके रिवेन्यू हुआ है रिवेन्यू तो अच्छी ग्रोथे बाट एर और एर के एक्स्पेंसेज ज्यादा होने के कारण पॉफिट में डाउन देखने को मिल रहा है बलकि अच्छी लॉसस बार देखने को मिल रहा है कंपनी में अगर हम इसके स्टैंडल ओन फिनांसल रिजल्ट को कवर करें गाइस तो इंकम में फाइफ उन्द नैंटीन.9 करोड का पिछले क्वाटर में 472 करोड का दिसंबर 22 तो 448.6 करोड का एक्सपेंस हुआ था और कॉटर में इंक्रीज अब यह और यह आन यह लिए इन बहुत जादा वसके कारण पॉफिट में डाउन प्लस पिछले क्वाटर में 13.8 क्रोड के एक सब्समें इसके कारण पॉफिट न बहुत जादा डाउन हुआ है नो अप्रे quarter on quarter year on year दोनों में डाउन देखने को मिल रही है तो गाइस कंपनी का overall result अगर देखा जाए ना तो बहुत ही एवरेज है क्योंकि देखिए Consolidated में कंपनी का profit year on year में डाउन एक्सपेंस ज्यादा हुआ था लेकिन स्टैंडर बान में एक्सपेंस बहुत ज्यादा होने के कारण और कंपनी का profit बहुत ज्यादा डाउन हुआ है तो हम लोग वीडियो कहीं प्रेंट करते हैं अगर कोई डाउट कमेंट बॉक्स में पूछे मिलता है ने चुरूड़ा में डिलिंग